प्राण जाए पर वचन ना जाए, राम मंदिर को लेकर विपक्ष पर बरसे। ABP NEWS सी वोटर के फाइनल ओपिनियन पोल, असम में एनडीए को भारी बढ़त, गोवा में एनडीए और इंडिया में कांटे की टक्कर। 23 अप्रैल तक जेल में रहेंगे केजरीवाल, राउज एवेन्यू कोर्ट ने बढ़ाई न्यायिक हिरासत, सुप्रीम कोर्ट से भी राहत नहीं, जल्द सुनवाई से इनकार। ABP NEWS पर मायावती के उत्तराधिकारी आकाश आनंद का पहला इंटरव्यू, अखिलेश और कांग्रेस को बताया बीजेपी की बी टीम, गठबंधन पर बोले मायावती ही करेंगी फैसला।
नमस्कार, मैं हूँ संदीप चौधरी। 4 जून को नतीजे आएँगे लोकसभा चुनाव के, सबसे बड़े मेले, सबसे बड़े जश्न के, सबसे बड़े राजनीतिक इम्तिहान के। तीसरी बार मोदी सरकार या विपक्ष की लगेगी नैया पार, यह सबके जहन में सवाल लगातार कौंध रहा है। और 19 तारीख से पहले चरण का मतदान भी शुरू होने वाला है, यानी कि 4 दिन बाद। तो जनता की नब्ज हमने टटोलने की कोशिश की है, जनता के मन की थाह लेने की कोशिश की। जनता जनार्दन तो आप ही हैं, सरकार तो आप ही चुनेंगे, कहां मोहर लगाते हैं, कहां बटन दबाते हैं। और इसीलिए ABP NEWS और सी वोटर ने सर्वे किया है, मेगा ओपिनियन पोल, चुनाव शुरू होने से ठीक पहले। और 543 जो लोकसभा सीटें हैं उनमें से एक सौ उन्यासी के जो रुझान है, ये अंतिम नतीजे कतई नहीं है, ना हम ऐसा दावा कर रहे हैं, उनमें बड़ी दिलचस्प तस्वीर अभी तक सामने आ रही है। एनडीए, बीजेपी की अगुवाई वाले एनडीए के खाते में 87 सीटें, इंडिया फिलहाल बढ़त बनाए हुए है। कांग्रेस की अगुवाई वाला इंडिया गठबंधन 102, अन्य के खाते में कोई सीट नहीं, लेकिन इसमें पुट ज्यादा दक्षिण भारत का है, उन इलाकों का है जहां पर जो शतरफ हैं, रीजनल पार्टीज जो हैं, वो भी ताल ठोक रही हैं। दक्षिण की मैंने बात की, जैसे तमिलनाडु है या पूर्वी भारत, वहां पर पश्चिम बंगाल में दीदी का डंका क्या अभी भी बज रहा है, उनकी बानगी दिख रही है इन आंकड़ों में। अभी हिंदी पट्टी की भी बात करेंगे और आज हम शुरुआत करने वाले हैं बिहार से। वो बिहार जो राजनीति को बदलने के लिए जाना जाता है। 70 के दशक में जेपी आंदोलन की शुरुआत हुई, राजनीति बदल गई, राजनीति के ऊंट ने करवट लिया, जबरदस्त करवट। 77 में जनता पार्टी की सरकार बनी, फिर मंडल की गूंज भी हमने सुनाई दी, जिसका असर बाकी हिंदी पट्टी के राज्यों में भी होता दिखा और शतरफ उत्पन्न होते दिखाई दिए।
इस बार बिहार के मन में क्या है? और बिहार इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इंडिया जिस गठबंधन की हम बात कर रहे हैं उसके रचयिता दरअसल नीतीश कुमार थे। खड़ा किया वो सुपरस्ट्रक्चर, लेकिन खुद निकल लिए और फिर एनडीए के कुनबे में जाकर शामिल हो गए, घर वापसी कर ली। 2019 के चुनाव में 40 जो सीटें हैं लोकसभा की, बिहार की 39 पर एनडीए का डंका बजा था। 17 की 17 बीजेपी जीत गई, 17 में से 16 जेडीयू जीती और 5 सीटें जीतने में कामयाब हो गई थी, बल्कि मैं कहूं 6 एलजेपी, तब तक दो फाड़ नहीं हुई थी। कुल एक सीट गई थी कांग्रेस के खाते में। तो इस बार की तस्वीर क्या कहती है? बिहार में बहार है, बहार किसकी है यह बताएंगी मेरी सहयोगी शिरीन। शिरीन,
तो फाइनल ओपिनियन पोल 2024 के चुनावों से ठीक पहले और अब बारी है बिहार की। और मेरे पीछे जो इस वक्त आप देख रहे हैं बिस्कोमान भवन है, ये पटना की शान कहा जाता है इसे। और यहीं से मैं आपको अब नंबर दिखा देती हूं। सबसे पहले वोट शेयर आप देख लीजिए कि इन 40 सीटों में से वोट शेयर किसको कितना जाता दिख रहा है। इक्यावन फीसदी एनडीए के खाते में जा सकता है वोट शेयर, 40 फीसदी इंडिया गठबंधन को मिल सकता है, सर्वे ये कह रहा है, और 9 फीसदी वोट शेयर अन्य के खाते में जा सकता है इस सर्वे के मुताबिक। तो ये तो वोट शेयर किसे कितना मिल सकता है। अब जरा इनको सीटों में कन्वर्ट हम करेंगे और बताएंगे आपको कि इन 40 सीटों में से जनता का मन किसे कितनी सीट देने का हो रहा है। ये सर्वे यही अनुमान लगाएगा और आपको आप तक ये अनुमान पहुंचाएगा। 40 सीटों का सवाल है तो देखिए अब नंबर आपके सामने आ गया। 40 में से 33 सीटें एनडीए गठबंधन को मिल सकती हैं और इंडिया गठबंधन को महज 7 सीटों से ही संतोष करना पड़ सकता है। अन्य के खाते में कुछ जाता फिलहाल नहीं दिख रहा। तो ये 40 सीटों की पूरी तस्वीर इस फाइनल ओपिनियन पोल में क्लियर हो गई है कि किस तरीके से जनता, अभी ताजा सर्वे है ये, 40 में से 33 सीटें एनडीए गठबंधन को और एनडीए गठबंधन इसी के साथ एक बड़ी जीत बिहार में दर्ज कर सकता है। संदीप जी,
तो बिहार की ये तस्वीर किसकी धड़कनें बढ़ाएगा, किसकी बांछें खिलेंगी, शरीर के जिस भी हिस्से में हो। क्या एनडीए नुकसान तो है, 6 सीटों का नुकसान है, लेकिन क्या वो खुद को थोड़ा मुतमईन पा रहा है?
और जबरदस्त कोशिश कर रहे हैं तेजस्वी यादव कांग्रेस के साथ गठबंधन करके, वाम खेमा भी साथ में है, भीड़ भी बहुत आ रही है, फॉर्मूले भी नए ईजाद हो रहे हैं। अब माई से बढ़कर, मुस्लिम यादव कॉम्बिनेशन से बढ़कर बाप की बात भी कर रहे हैं, रोजगार की गारंटी दे रहे हैं, घोषणा पत्र जारी किया है। रोजगार एक बड़ा मुद्दा है, ये सीएसडीएस के सर्वे में भी सामने आया है। 27% लोग बेरोजगारी को सबसे बड़ी समस्या मान रहे हैं, सबसे बड़ा मुद्दा मान रहे हैं। 23% लोग महंगाई की भी बात कर रहे हैं। लेकिन अभी भी बिहार में 33-7 का आंकड़ा एनडीए के पक्ष में जा रहा है। लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट भी है। There is a sting in the tail, अंग्रेजी में जो कहते हैं। और वो स्टिंग इन द टेल क्या है, अब इसे गौर कीजिएगा। 11 सीटें ऐसी हैं जहां जबरदस्त कांटे की टक्कर चल रही है, क्लोज कॉन्टेस्ट है 5 सीटों पर, बल्कि मैं कहूं 6 सीटों पर। आरा, गया, कटिहार, नवादा, सासाराम और अररिया। क्लोज कॉन्टेस्ट के मायने क्या हैं, बाकी तो तफसील से यशवंत देशमुख हमें बताएंगे। जहां पर हार और जीत का अंतर 3% ही रहने वाला है और डेड हीट भी है। डेड हीट मतलब ऐसी टक्कर की सबकी सांसें अटकी रहेंगी। 4 जून को जब मतगणना होगी, वोटों की गिनती होगी। ये 5 सीटें हैं, यहां पर हार और जीत का अंतर 1% से भी कम रहने वाला है या 1% तक रहने वाला है। तो अब ये 11 सीट एक तरफ चली जाएं, दोनों तरफ जा सकती हैं, वो एनडीए की तरफ भी सारी की सारी जा सकती हैं और इंडिया की तरफ भी। तो ये आंकड़ा दरअसल 26-14 का भी हो सकता है और ये आंकड़ा 37-3 का भी हो सकता है एनडीए के पक्ष में। अब परिचय करा दूं मेहमानों का। सी वोटर के सर्वे सर्वा, जिन्होंने हमारे लिए सर्वे किया है, ये फाइनल ओपिनियन पोल किया है, यशवंत देशमुख मेरे साथ स्टूडियो में ही मौजूद हैं। वरिष्ठ पत्रकार, किसी परिचय के मोहताज नहीं, सीधी बात करते हैं। आज सीधा सवाल भी करूंगा, हम ओपिनियन पोल कर रहे हैं पर कार्यक्रम तो मेरा सीधा सवाल ही है। प्रभु चावला है मेरे साथ, <laughs> सीधे जवाब मिलेंगे। मेरे साथ जेडीयू के राष्ट्रीय सचिव, उनके राष्ट्रीय प्रवक्ता राजीव रंजन, आरजेडी के राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रोफेसर नवल किशोर, ज्योति कुमार सिंह राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं कांग्रेस पार्टी के, और ए के वाजपेयी, एलजेपी रामविलास पासवान गुट 5 सीटों पर लड़ रहे हैं। ये उनके नेशनल वाइस प्रेसिडेंट और मुख्य प्रवक्ता हैं। और जो 4 सीटें, देखिए 40 सीटें हैं, 4 19 तारीख को, 4 दिन बाद वहां बटन भी दबाया जाना है। ये औरंगाबाद, गया, नवादा और जमुई है। तो आंकड़ा दिलचस्प है, 33-7 का आंकड़ा नहीं, ये too close to call, dead heat and closely contested, 11 सीटें।
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा कांटे का मुकाबला इन जगहों पे होने वाला है संदीप। और एक मैंने पहले भी आपको बोला था कि दो राज्य तो ऐसे हैं, बंगाल और महाराष्ट्र, जहां पे दरअसल एक एक सीट पे बुरी तरीके से टक्कर होने वाली है। लेकिन बिहार एक ऐसा राज्य है जहां पे सेलेक्टिव ही सही लेकिन टक्कर होगी बहुत तगड़ी। और सेलेक्टिव मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हमारे ट्रैकर में हम पिछले साल भर से इस बात को लगातार बता रहे हैं कि नीतीश जी का पर्सनल जो रेटिंग है वो लगातार गिर रही है, तो वो पहले के जैसी उनकी स्थिति नहीं रही है। एनडीए में आने के बाद में अरिथमेटिक का अंतर ज़रूर पड़ा है, लेकिन जहां-जहां केमिस्ट्री में यह है कि जहां-जहां भाजपा के सिंबल पर उम्मीदवार हैं उनको ट्रैक्शन ज़्यादा मिलेगा, जहां-जहां जेडीयू के सिंबल पे उम्मीदवार हैं वहां पर उनको कठिनाई का सामना करना पड़ेगा।
और केमिस्ट्री
इसलिए जेडीयू वर्सेस आरजेडी की जो लड़ाई है इस पे निगाह रखिए, क्योंकि तेजस्वी बहुत ज़्यादा अच्छा लड़ेंगे, आ, ये लिख के रखिए। देखना केवल ये है कि वो जितनी गुडविल उनके लिए पैदा हो रही है या जो रेटिंग गिरी है मुख्यमंत्री की अभी वहां पर, क्या उसका लाभ वो अभी इन लोकसभा चुनाव में उठा पाते हैं या ये स्प्लिट वोट की तरह हो सकता है।
कमजोर कड़ी हो सकते हैं नीतीश कुमार, आप ये कह रहे।
निश्चित तौर पर जेडीयू इस पूरे समर की कमजोर कड़ी वहां पर है और बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी प्रधानमंत्री को भी और नीतीश जी को भी कि वो इस डेफिसिट को निकाल करके पांच साल पहले वाला अगर वो वर्डिक्ट रिपीट करना चाहते हैं तो मेहनत बहुत लगेगी।
पर आपके आंकड़ों की तह में भी मैं गया, वो कहानी तो कुछ दूसरी कह रहे हैं। अब जहां पर क्लोज कॉन्टेस्ट है, अब गौर कीजिएगा दर्शकों, आरा वहां पर तो बीजेपी का उम्मीदवार है, गया जीतन राम मांझी के बेटे चुनाव लड़ रहे हैं, क्लोज कॉन्टेस्ट है। कटिहार यहां जेडीयू है, लेकिन नवादा और सासाराम, नवादा में सीपी ठाकुर के बेटे चुनाव लड़ रहे हैं, यहां पर दोनों जगह बीजेपी के उम्मीदवार हैं। और जहां डेड हीट है, यानी कि एक फीसदी से भी कम का अंतर पर चुनावी नतीजे तय हो जाएंगे। औरंगाबाद बीजेपी का उम्मीदवार, बक्सर बीजेपी का उम्मीदवार, पाटलिपुत्र बीजेपी का उम्मीदवार रामकृपाल यादव। तो ये तो बीजेपी संकट में दिख रही है।
अंतर केवल यह है संदीप <laughs> कि ये संकट वाली सीटों पे हम सबको पता है कि प्रधानमंत्री मोदी जब प्रचार करने जाएंगे तो वो कहेंगे ये सीट मुझे वोट दो, ये सीट मुझे दो।
हम्म।
मेरा केवल ये कहना है कि ये जो पर्सनल इफेक्ट वाला कैंपेन है, जिसका हम अक्सर असर देखते हैं, क्योंकि हमें पता है विधानसभा और लोकसभा के बीच में करीब 10 से 15 परसेंट का आ, मोदी इंपैक्ट या मोदी डिविडेंड ये बीजेपी को मिलता रहा है।
हम्म।
इस बार देखना यह है कि ये इंपैक्ट केवल बीजेपी के कैंडिडेट्स को मिलता है या इसमें इस बार जेडीयू के लिए सांसद है या जेडीयू को भी कुछ परेशानी उसमें होने वाली है।
तो ये जो वोट प्रतिशत पर भी आ जाएं, जो आपने कहा एनडीए इक्यावन फीसदी और इंडिया चालीस फीसदी, पर भीड़ और जिस तरह की हुंकार भरी जा रही है, ट्रैक्शन आपने भी कहा और जितने भी राजनीतिक जानकार हैं कि तेजस्वी अपना दायरा भी बढ़ा रहे हैं।
जी,
वो जो एक MY तक सिमटा हुआ उनका वोट बैंक था जो ऑप्टिमाइज कर लिया था, अब उसमें और एड ऑन्स भी आ रहे हैं, छौंक भी लग रहा है,
जी। नहीं, छौंक लग रही है लेकिन मुकम्मल मुकम्मल अभी के चुनाव के लिए नहीं है।
पर मुकम्मल नहीं लग पा रहे।
मैं बार बार ये कह रहा हूं, जिस तरह से हम कर्नाटक का ट्रैकर जब ला रहे थे और हम बोल रहे थे बीजेपी बुरी तरीके से हारने वाली है, प्रधानमंत्री मोदी की सभा में उस समय पर भी कर्नाटक में भीड़ आ रही थी और संदीप मैंने कहा था कि ये दरअसल हेजिंग की तरह से है, वो इन्वेस्ट लोकसभा के लिए कर रहे हैं, विधानसभा में गिल्ट फैक्टर को रोक के आ रहे हैं कि विधानसभा में हमको वोट नहीं दोगे, लोकसभा में देना। मुझे लगता है उसका रिवर्स साइकोलॉजी जो है तेजस्वी प्ले कर रहे हैं कि विधानसभा में हमारे लिए वोट ज्यादा पड़े, लोकसभा में भले ही, लेकिन वो रास्ता खाली छोड़ नहीं रहे हैं। वो ये नहीं हो रहा है कि इसे मुकाबला दे दिया, गिव अप करने वाली लड़ाई तेजस्वी की नहीं है। मुझे लगता है कि इन लोकसभा चुनाव के बाद में तेजस्वी और ज्यादा मजबूत होकर के उभरेंगे। सीटें कितनी आएंगी, कितना आ पाएगा, ये ये मुश्किल है कहना।
तो ये डेड हीट और जो क्लोज तीन फीसदी वाला अंतर और एक फीसदी वाले अंतर की जो ग्यारह सीटें हैं, ये ऐसी की ऐसी ही रहने वाली है या ये आंकड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो?
नहीं बदलेगा संदीप।
अगर ये बीस में आ जाए एनडीए तो एनडीए के लिए चिंता का सबब हो जाएगा,
दो चीजें मैं मैं दो चीजें बताऊंगा इसमें। एक तो ये प्रधानमंत्री का कैंपेन व्यक्तिगत रूप से वो कितना इंपैक्ट करता है, ये इसका सीधा असर पड़ेगा। दूसरी बात, ये हम न भूलें क्योंकि इस समय सबसे ज्यादा टेक्निकली स्पीकिंग मध्य प्रदेश चुनाव के रिजल्ट आने के बाद में मेरा दिमाग बार बार रिलेटिव टर्नआउट पे काम कर रहा है। रिलेटिव टर्नआउट याना यानी 10 में से मध्य प्रदेश में 9 जो बीजेपी के वोटर थे वो बूथ पे गए, कांग्रेस के 10 में से 6 गए। क्या ये कहानी संगठन के आधार पे दोहराई जाएगी? कितना ज्यादा इंपैक्ट टर्नआउट पे पड़ता है? जो भाजपा का संगठन है अगर वो वोट अपने निकालने में कामयाब हो गया तो ये मार्जिनल सीटें सारी एक तरफा भी जा सकती हैं। लेकिन टर्नआउट अगर गिर गया 2004 की तरह, जैसे अर्बन इलाकों में 18 परसेंट का ड्रॉप हो गया था टर्नआउट में, टर्नआउट अगर गिर गया तो बीजेपी के लिए चिंता का सबब बनेगा।
चिंता का सबब बनेगा। अब यहां पर प्रभु, इक्यावन और 40 आंक अंतर 11 फीसदी का है, लेकिन हम क्लोजली कॉन्टेस्टेड अगर सीटों को भी देखें, प्रधानमंत्री कितना करिश्मा करते हैं इसका जिक्र कर रहे हैं, दो बार जिक्र किया यशवंत ने, लेकिन आपका सबसे असीम तजुर्बा है चुनावों का यहाँ पर मेरे पैनल में। ये चुनाव दरअसल मुद्दा विहीन, एक विपक्ष विहीन भी, और प्रधानमंत्री मोदी विक्टिम कार्ड खेलने में बड़ा उनको महारत हासिल है कि ये देखिए मुझे गाली देते हैं, ये मुझे कोसते हैं।
नहीं, विक्टिम तो नहीं
वो अभी मुद्दा विहीन भी है ये चुनाव और विपक्ष विहीन भी है, तो उसको कैसे आप एनालाइज करते हैं?
संदीप, मैंने कल भी कहा था कि इस इलेक्शन में दिख रहा है कि Modi is the medium, Modi is the messenger, Modi is the message.
हम्म
ये कॉम्बिनेशन बना लिया उसने आपने, मेरे अलावा कुछ नहीं है।
हम्म
यशवंत जी यहाँ बैठे हुए हैं, अब जब रिजल्ट आएगा, हम लोगों ने तय कर लिया इनके इनके कहने के, इनका सर्वे है, मेरा नहीं है, इनके साथ सहमत हो रहा हूँ मैं कि ये मैंडेट मोदी के ऊपर है। ये रिजल्ट जब आएगा, यशवंत जी तब मानेंगे कि ये मोदी जी का असर हुआ या नहीं हुआ, तब नहीं कहेंगे कि ये बीजेपी का कैंडिडेट ख़राब था या कांग्रेस का ख़राब था। तब उस वक्त का ये बात तो यशवंत जी को मैं एक बार तब भी याद कराऊंगा, तब बैठूंगा इनके साथ कि आपने ये कहा था।
हम्म <laughs>
और दूसरा ये नई बात मैंने देखी है कि पहले तो मेरे 2019 के वोट परसेंटेज क्या है पार्टी के मेरे को याद नहीं है, इसलिए यशवंत जी बताएंगे तो अच्छा रहेगा।
हम्म हम्म
तो दोनों इकट्ठे मर के लेते तब कितने परसेंटेज वोट मिले थे?
देखिए 24 के करीब बीजेपी का था, साढ़े बाईस के करीब जेडीयू का वोट बैंक था, तो वो बढ़कर हाँ वो 46 हो जाता है और साथ में एलजेपी का भी वोट बैंक जुड़ जाएगा 6%, तो वो 50% से ऊपर का था।
हाँ, तो इसलिए उससे बढ़ गया इसके बाद, क्योंकि वो और, और, और दूसरी बात इन्होंने ये ऊपर हो गया, ठीक है। तो अब अपने सीटें बीजेपी उतनी सीटें लड़ी जितनी पिछली बार लड़ी थी।
हम्म
अब हारेंगे, इनका कहना है कि जे जेडीयू के ऊपर ज़्यादा असर हुआ था कि पहले इनका ये सोचना था, था कि बीजेपी एक बार जब ओपिनियन पोल ये स्टेट ऑफ द नेशन पे किसी और चैनल में भाषण कर रहे थे, तब इनका कहना था कि जेडीयू कम लड़ेगी और बीजेपी ज़्यादा लड़ेगी, इससे सीटें बढ़ सकती हैं, परंतु वो हुआ नहीं,
हम्म हम्म
हुआ नहीं।
हुआ नहीं। तो अब बीजेपी की जितनी सीटें उससे ज़्यादा बढ़ नहीं सकते वो।
हम्म सत्रह में बीस थोड़ा जीत सकते हैं।
और दूसरे हाँ सत्रह और जेडीयू को कितना नुकसान होगा ये तो अभी पता नहीं किसी को।
कुछ अंदाजा लग पाया ये सात सीटें जो विपक्ष, मैं एक सेकंड आ रहा हूं, तो थोड़ा सा एक जोड़ जुड़वा लूं ना।
मैं पूरी बात पूरी पूरी बात संदीप पूरी पूरी हाँ,
सात सीटों में हारने वाली वो सीट किसके खाते में ज्यादा दर्ज हो रही है,
मैं उसी पे आ रहा था,
जी जी जी
जेडीयू में या एलजेपी में?
उसी
जी, लगभग जेडीयू के खाते में ज़्यादा हैं, बीजेपी के खाते में कम हैं।
हाँ
मार्जिनल सीट्स बीजेपी के खाते में ज़्यादा हैं, बात सही है, लेकिन हारने वाली सीटें जेडीयू के खाते में ज़्यादा
जी प्रभु, हाँ
नहीं, उस वही मैं उस पर आ रहा था ना, जब इन्होंने कहा कि भाजपा के कार्यकर्ता और मोदी जब बोलने जाएंगे तो असर पड़ेगा। भाजपा के कार्यकर्ता जेडीयू के खाते उसके लिए सपोर्ट में जाएंगे कि नहीं जाएंगे?
वो मैथमेटिक्स तो ठीक है, केमिस्ट्री बनेगी क्या, रसायन शास्त्र होगा या केमिकल लोचा हो जाएगा?
आधी सीटों पे जाएंगे नहीं। हाँ, क्या मैं वो तो नहीं, मैं चालीस साल से जानता हूँ, मैं तो चालीस साल से देख रहा हूँ उनको, मेरी उनसे घनिष्ठ मित्रता है कई लोगों से। बीजेपी का कोई भी कार्यकर्ता जेडीयू के लिए काम करने के लिए तैयार नहीं है।
हाँ।
मैं अपने व्यक्तिगत विजिट के बेसिस पर कह रहा हूँ, तो उसके बेसिस पे और मोदी जी का कितना असर होने वाला है उसके ऊपर डिपेंड करता है। जो आपने कहा कि चौदह रह जाती हैं या छब्बीस रह जाती हैं, फैसला उसी के ऊपर है।
हम्म, हाँ,
ग्यारह वाला एक परसेंट वाला है कि उसके अंदर मोदी कितना कन्वर्ट सकते हैं, वो बीजेपी सीटों पे कन्वर्ट कर सकते हैं।
हाँ,
पर जेडीयू की सीटों पे कन्वर्ट कर पाएंगे क्योंकि कार्यकर्ता वहाँ जुड़ा हुआ नहीं है उन दोनों के साथ एक दूसरे कई बड़े नेता रिटायर हो गए जिनको टिकटें मिल गई बैठ गई।
हाँ।
तो बिहार के ऊपर फिर कल वही बात, कल वेस्ट बंगाल के ऊपर डिपेंड कर रहा था, अब भी बिहार के ऊपर डिपेंड करता है कि 300 से ऊपर जाएंगे कि नहीं जाएंगे या 300 से नीचे रहेंगे।
और इसमें दिलचस्प बात प्रभु, आप ही की बात में थोड़ा सा और जोड़ दूं और दर्शकों की दिलचस्पी इस बात में भी होगी, 19 तारीख को जो ये 4 सीटें औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, इनमें से 3 एनडीए के खाते में, ये चारों तो गई ही थी, वहां पे तो सिर्फ एक ही सीट कांग्रेस को मिली थी, पर यहां पर जो क्लोज कॉन्टेस्ट की भी बात है उनमें औरंगाबाद ये डेड हीट है, 1%।
एक ही जी जी हाँ हम्म
औरंगाबाद से बीजेपी का उम्मीदवार है, गया क्लोज कॉन्टेस्ट है।
पिछली बार कितने वोटों से जीता था? नो नो पिछली बार कितनी जीता जीता था? अगर इतने मार्जिन नीचे आया है तो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वे एक परसेंट आगे बढ़ गया, इसमें आठ जितना भी डिफरेंस सात आठ परसेंट का डिफरेंस होगा मेरे नॉलेज के हिसाब से सर, तो इतना रिवर्स स्विंग चला गया ना।
हाँ हाँ हाँ,
अगर पिछली बार औरंगाबाद में औरंगाबाद में एनडी का कैंडिडेट अगर दस परसेंट जीता है, वहाँ एक परसेंट पे आ गया है, तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा स्विंग हो रहा है ना।
तो अभी चुनाव क्या बन रहा है अभी? अब, हाँ हाँ
उस
ठीक है राजीव रंजन, यहां पर एक बात उभर कर आ रही है, दोनों हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये 33 और 7 आप अपनी बढ़त बनाए हुए हैं, दहाई का आंकड़ा छू नहीं पा रहा है इंडिया गठबंधन, आपके लिए सुकून की बात तो होगी, पर क्या चिंता का सबब यह है कि आप कमजोर कड़ी साबित हो रहे हैं? बीजेपी तो निकाल रही है सीट, जेडीयू हारती दिख रही है, जो फ्रिंज सीटें भी हैं, जो मार्जिनल सीटें हैं, उसमें हाँ बीजेपी थोड़ी अटकी हो सकती है, पर आप कमजोर कड़ी हैं।
देखिए, इससे उलट एक तस्वीर भी आप बनती हुई देख सकते थे अगर नीतीश कुमार जी एनडीए के साथ नहीं होते तो ये वोट शेयर का फिर जो फासला है दो अलायंसेस के बीच का, वो आपको एक बड़ा अंतर देखने के लिए विवश करता और नतीजे बिल्कुल इससे उलट दिखते जो अभी आपको दिख रहे हैं। देखिए, एक बात मैं आपको स्पष्ट कहना चाहूँगा, बिहार के पिछले दो दशक की राजनीति में जो भी चुनाव हुए हैं, 2014 नीतीश कुमार जी अकेले लड़े, 16% का वोट शेयर था, लेकिन जिस अलायंस के वो चेहरा बने उस अलायंस को जीत मिलती रही है। इस अलायंस को भी जीत मिलेगी और दो तरह के निष्कर्ष हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि किसका स्ट्राइक रेट क्या होगा, इसलिए कि जब चुनौती 400 सीटों की है तो गठबंधन धर्म का तकाजा यह है कि हम भी ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीते, भारतीय जनता पार्टी भी ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीते और एलजेपी भी जीते।
हाँ, एलजेपी वो हनुमान की भूमिका में नुकसान बहुत किया था आपका 2020 के विधानसभा चुनाव में।
प्रधानमंत्री जी निसंदेह स्टार कंपेनर हैं और अब बीती बातों को बिसारने का वक्त है। अब ये तो युद्ध का मैदान है और इसमें आर पार दो अलायंसेज हैं, उनके बीच अब पिछली बातों को याद करने का वक्त नहीं है।
पिछली बातों को याद करने का वक्त नहीं है।
और
एक छोटा सा ब्रेक ले रहा हूं राजीव, पर हम पिछली बातें भी जब आपको सूट करता है इतिहास के सारे पन्ने खंगाल देते हैं, पर यहां पर अभी जुम्मा जुम्मा चार दिन पहले की मैं बात करता हूं कि बीत गई सो बात गई, जीवन में मधु का प्याला था। आप हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन के मोड में आ जाते हैं।
नीतीश कुमार जब साथ में था याद करा
एक छोटा सा ब्रेक लेना है, ये हमारी मजबूरी है। तीस सेकंड का ब्रेक है, कहीं मत जाइए, चैनल स्किप मत कीजिए। अभी कुछ और रोचक आंकड़े आपके सामने, तीस सेकंड।
टेबल के ऊपर से जब भी खाते हैं दबा के खाते हैं, क्योंकि ये भाई साहब सब पचा देते हैं। पर दिक्कत तो उन्हें आती है जो टेबल के नीचे से खाते हैं। मुल्तानी पश्मीना, अपने हक का खाओ, सब कुछ पचाओ।
मिलिए सिनेमा कुमार से, जो टाइल एड्स के लिए सेलिब्रिटीज ट्रेन कर रहे हैं। पैसे दो तो ये कुछ भी करेंगे। और ये है Orient Bell website with no added celebrities. यहां मिले हजारों डिजाइन्स का सही प्राइस और वेबसाइट पे दिखाए अपने घर में उसका look. Orient Bell tiles, 100% tiles, 0% celebs.
बात हो रही है बिहार की। बिहार का जो हमारा फाइनल ओपिनियन पोल है, दोनों के लिए ही संतोष भरी खबर मैं कह सकता हूं। इंडिया एक पर सिमट गया था पिछली दफा, सात सीटें जीतता दिख रहा है। तैंतीस पर एनडीए, हालांकि उनतालीस का आंकड़ा था पर कोई ज्यादा नुकसान नहीं हो रहा है, पर कमजोर कड़ी जेडीयू है और केमिस्ट्री की बात हो रही थी।
बिल्कुल।
एलजेपी, वाजपेयी साहब साथ साथ काम करेंगे ना?
जी जी। <laughs> जी जी करेंगे, क्यों नहीं करेंगे।
नहीं, वो नीतीश कुमार को लेकर जो दिक्कतें थी,
देखो एलजेपी का, एलजेपी का जहाँ तक इनका अभी जो ओपिनियन पोल में आया है, मैं इनसे सहमत हूँ किसी हद तक, बिकॉज जब हमारी बिहार में बात होती है और वहाँ से जो रिपोर्ट आती है तो वो भी इसके आसपास ही है।
हाँ, हम्म, हम्म।
लेकिन अभी चुनाव खुला नहीं है, अभी तो और इनके ट्रैकर आएंगे, लगातार आते रहेंगे।
अब नहीं आएंगे, अब अब तो हो गया,
क्या आप, आ, मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम।
ट्रैकर करेंगे लेकिन अब आएंगे नहीं।
दी एंड हो रहा है, आएंगे नहीं।
अच्छा चलो रिजल्ट आ जाएगा।
हाँ, वो हम अपने पास दबा कर रख लेंगे।
देखिए इसमें, इसमें, इसमें सिर्फ कहने का मकसद इतना सा है कि भाई हमारे हंड्रेड परसेंट मार्क नहीं आ पाएंगे अगर मान लो इस हिसाब से चला जाए तो, तो नाइन्टी एट आ जाएंगे, नाइन्टी सेवन परसेंट आ जाएंगे, पर नंबर वन तो नहीं।
<laughs> हाँ, हाँ, मतलब नुकसान ज्यादा नहीं है।
हम, हमें यह भी नहीं लगता, हम तो फोर्टी का टारगेट रखा है और जो रिपोर्ट आ रही है कर रहे हैं, बाकायदा कर रहे हैं।
हम्म, नहीं, साथ साथ काम करेंगे। प्रभु कह रहे हैं बीजेपी के कार्यकर्ता नहीं करेंगे जेडीयू के साथ काम, एलजेपी के कार्यकर्ता करेंगे क्या?
अरे पॉलिटिक्स में ऐसा थोड़ी होता परमानेंट, बाकायदा करेंगे, बिल्कुल करेंगे, जोड़
मैं सीधा सवाल पूछ रहा हूं आपसे, करेंगे?
चाचा, चाचा के कार्यकर्ता नहीं करेंगे, चाचा के कार्यकर्ता नहीं करेंगे।
तोड़ से करेंगे, पूरी तरीके से करेंगे। नहीं, नहीं करें, नहीं करेंगे तो कैसी बात बनेगी?
हम्म।
चालीस का टारगेट कैसे आएगा? वो मजबूरी है, सबको करना पड़ेगा और सब कर रहे हैं, अभी तक यही रिपोर्ट है।
तो ये मजबूरी का नाम गठबंधन भी हो रखा है और नीतीश कुमार का आना क्या नैया बचा रहा है या नीतीश कुमार की नैया डूब सकती है, ये अभी देखने वाली बात है। अब एक 20 सेकंड का ब्रेक ले रहा हूं, उसके बाद चर्चा को नए सिरे से आगे बढ़ाएंगे।
मिलिए सिनेमा कुमार से, जो टाइल एड्स के लिए सेलिब्रिटीज ट्रेन कर रहे हैं। पैसे दो तो ये कुछ भी करेंगे। और ये है Orient Bell website with no added celebrities. यहां मिले हजारों डिजाइन का सही प्राइस और वेबसाइट पे दिखाए अपने घर में उसका look. Orient Bell tiles, 100% tiles, 0% celebs.
तो बिहार में 33 सीटें एनडीए और 7 सीटें इंडिया गठबंधन को मिलती दिखाई दे रही हैं। वोट प्रतिशत में अंतर काफी है, 51 बनाम 40। ये दिसंबर में कितना था यशवंत?
दिसंबर में ठीक ये उलट दस था, करीबन 8 या 9% का गैप उल्टी तरफ था, जी।
उल्टी तरफ था, यानी कि एडवांटेज इंडिया थी,
तो ये बात जी, इसलिए जेडी, जेडीयू के जो प्रवक्ता कह रहे हैं, मैं उनकी इस बात से सहमत हूं कि अगर नीतीश कुमार फ्लिप होकर के इधर नहीं आते तो बिहार में संकट बीजेपी का या एनडीए का बहुत बड़ा होता। इससे मैं इनकार नहीं करता हूं।
चाहे वो कमजोर कड़ी है पर एक पुश दिया है,
कुछ तो है
संदीप, पिछली, पिछली बार जेडीयू के क्या पचास से भी नीचे आ गई थी सीटें, वो उनका, उनका डिक्लाइन नजर आता है सबको पिछले
इम्पेटस दिया है। हाँ, बयालीस तैतालीस पर सिमट गए। हाँ
नहीं, वो उसमें यह भी था ना कि हनुमान जी ने अपनी दुम से जो लंका में आग बजाय अयोध्या में आग लगा दी थी, हुआ ये था वो जो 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 पासवान की भूमिका थी।
हाँ, नवल, ये, ये जो आंकड़े हैं कुछ राहत की सांस देते हैं या इन आंकड़ों को खारिज कर रहे हैं? वो आजकल शगल है, आप कर सकते हैं, हर कोई आता है जिसको सूट नहीं करता वो खारिज कर देता है।
नहीं संदीप जी, देशमुख जी सर्वे के दुनिया के बड़े चर्चित इंसान हैं, उनको खारिज करना उनके साथ अपराध होगा और अपने नैतिकता पर सवाल होगा। मैं बिल्कुल सवाल नहीं खड़ा करता हूं, लेकिन बस मैं पांच मुख्य बिंदुओं के तरफ आपका और उनका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। जो 2019 का चुनाव है और 2024 के बीच में जो पांच फर्क दिख रहे हैं, पहली बात तो ये कि जो 19 का चुनाव था वो पुलवामा और बालाकोट के साये में लड़ा गया था, नंबर एक। नंबर दो, दूसरी बात जो सबसे महत्वपूर्ण है आज के दो हज़ार चौदह, चौबीस के कॉन्टेक्स्ट में कि नीतीश जी उधर हैं तो, लेकिन इस बार उन्होंने जो सरकार तोड़ा या छोड़ा वो एक ऐसी सरकार थी जो नौकरी दे रही थी, पांच लाख नौकरी दे रही थी, उस सरकार को उन्हें छोड़कर और एनडीए में गए तो लोग अभी तक पचा नहीं चाह रहे हैं जो विकास चाहते हैं। और उससे जो उनकी लोकप्रियता थी उनकी घटी और तेजस्वी यादव की लोकप्रियता जो है वो बहुत बड़ी है उस संदर्भ में। तीसरी बात यह है कि जो मोदी जी का आज का संकट है कि वो 10 साल का हिसाब नहीं दे पा रहे हैं, इसीलिए वो परिवारवाद कहने को मजबूर है। उनके एक साइड में एक साइड में सम्राट चौधरी बैठे हुए हैं जिनके माता पिता दोनों राजनीति में थे, और दूसरी तरफ चिराग पासवान बैठे हुए हैं, उसके बावजूद भी वो परिवारवाद को मुद्दा बनाने में नहीं हिचकते हैं। चौथी बात, इस बार इस बार जो एलजेपी है वह इस दौरान टूटी है। पिछले बार उन्होंने नीतीश को कमजोर किया था, इस बार उन्होंने अपने दल को कमजोर किया है।
पर आप मजबूत नहीं हो पा रहे हैं, सात सीटें हैं, ये तो आपको ऐसी संतुष्टि तो नहीं दे रहे होंगे, थोड़ी राहत तो होगी कि भाई ऐसा नहीं है कि खाता भी नहीं खुलेगा या एक पर ही सिमट जाएंगे।
और पांचवी और अंतिम बात, नहीं नहीं देखिए, नहीं संदीप जी, संदीप जी मैं मैं इस बात को तो मानता ही नहीं हूं कि ये ये जो फासले हैं वो कम नहीं होंगे। अगर अगर इस सर्वे को भी अगर हम मान लेते हैं तो ये फासले इतने कम होंगे कि उल्टे भी हो सकते हैं, जिस तरह का माहौल बिहार में चल रहा है।
हम्म।
और एक बात आप ध्यान रखिएगा, अगस्त 2022 में जब सरकार को चुनौती दिया गया था नीतीश कुमार के साथ में, तो जो नीतीश कुमार ने कवायद शुरू की थी इंडिया का, उसमें सबसे मजबूत स्तंभ तेजस्वी यादव थे और पूरे देश भर में उन्होंने ही भ्रमण करके लोगों को संदेश दिया था, वह भी क्रेडिबिलिटी है। और आज जब उन्होंने वो काम
और इसमें आप लगातार जो रोजगार की बात कर रहे हैं नवल, बहुत से लोग कह रहे हैं और मैंने भी ये सवाल अभी पूछा प्रभु से कि भाई मुद्दा विहीन चुनाव दिख रहा है, पर दरअसल क्या सबसे बड़े मुद्दे रोजगार और महंगाई हैं जिनकी गूंज शायद नेशनल मीडिया अभी सुन नहीं पा रहा है। सीएसडीएस ने तो बताया सत्ताईस फीसदी लोगों की निगाह में सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी है, तेईस फीसदी महंगाई को कह रहे हैं, सिर्फ चार फीसदी था ये आंकड़ा 2019 में।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सही बात संदीप जी, मैं भी बिहार होकर आया हूँ एक सप्ताह, और मुद्दा है महंगाई मुद्दा है, बेरोजगारी मुद्दा है, इसको कोई झुठला नहीं सकता है। और यही कारण है कि तेजस्वी यादव के सभा में आप देखिएगा तो उसका आपको एक छाया भी दिखता है। और यही कारण है कि वो बार बार तेजस्वी यादव पूरे देश को बता रहे हैं कि बिहार सबको आश्चर्यचकित करेगा अपने रिजल्ट से, और इस सर्वे को भी करेगा।
चलिए, आश्चर्यचकित होने के लिए सब तैयार हैं चार जून को, पर मैं एक एक आपसे एक और जानकारी चाहूंगा। ये सात का आंकड़ा जो विपक्षी गठबंधन का आ रहा है, इसमें आरजेडी की कितनी सीटें हैं और कांग्रेस की कितनी?
जितनी सीटें हैं वो आरजेडी की है, केवल एकमात्र सीट जो है वो कांग्रेस के हिस्से में है।
वही कांग्रेस तो मतलब 2020 वाला भी 70 सीटें दी, 19 जीती, यहां कमजोर खड़ी कांग्रेस है,
जी जी। और एक बात मैं, हाँ जी बिल्कुल कांग्रेस है। और दूसरी चीज़ जो आरजेडी के प्रवक्ता कह रहे हैं, असल में सभी प्रवक्ताओं से कुछ ना कुछ सहमत करने लायक मेरे पास में आंकड़े हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ, मुझे शेयर करने में कोई गुरेज नहीं। सी वोटर एबीपी के ट्रैकर में प्रधानमंत्री के सवाल पे जिस तरह से एक तरफा रेटिंग नरेंद्र मोदी के लिए आ रही है बिहार में, उसी तरह मुख्यमंत्री पद के सवाल के लिए तेजस्वी यादव की एक तरफा रेटिंग आती है।
एक तरफा रेटिंग आ रही है। ज्योति,
इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि तेजस्वी यादव किस तरीके की सीटें जीत पाते हैं, ये उतना बड़ा सवाल अभी कितना होगा वो देखने लायक है, लेकिन आने वाले विधानसभा चुनाव में मुझे लगता है कि वो बिहार में एक बड़ी शक्ति बनकर उभर जाएंगे।
पर लड़ाई तो अभी लोकसभा की है, विधानसभा से तसल्ली, हाँ हाँ तसल्ली लेना वो बेमानी हो जाता है।
लेकिन <coughs> लड़ाई अभी लोकसभा की है। ये हाँ।
ज्योति, कांग्रेस क्या कमजोर खड़ी साबित हो रही है या दरअसल मुद्दे तो हैं, मुद्दे प्रमुखता से नहीं उठा पा रहे हैं विपक्ष, और प्रधानमंत्री मोदी पूरा नैरेटिव अपने इर्द गिर्द ही बुनने में कामयाब हो रहे हैं क्या?
देखिए संदीप जी, आप खुद ही बहुत बातों को कहा है और आज का प्रधानमंत्री का जो इंटरव्यू हुआ और जो आप बिहार स्पेसिफिक आप बात कर रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस बार बिहार में चुनाव अगर आपके हिसाब से या मेरे हिसाब से अगर परसेप्शन पर होती है या मुद्दों पर होती है तो दोनों में दोनों में इंडिया गठबंधन मजबूत स्थिति में है। अगर आप परसेप्शन की बात करते हैं तो फिर देखा जाएगा ना कि प्रधानमंत्री जी 2014 में बोलकर आज तक क्या-क्या बात किए हैं। अगर उन बातों को नहीं कर पाए हैं तो बिहार की जनता, आप भी मानते हैं और इस पैनल में बैठे सारे लोग मानते हैं कि बिहार जनता, बिहार की जनता राजनीतिक तौर पर कितना कितना मजबूत और सुदृढ़ है। आप अगर परसेप्शन की बात करते हैं संदीप जी, तो आप देखें नीतीश कुमार जी के रवैये को लोग परखेगा, जांचेगा और सोचेगा कि जो 16 सीट उनको मिली थी क्या वो 16 सीट फिर से उनको दिया जाए। और 17 सीट जिसकी आप बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की, आप देखें ना औरंगाबाद इतना हाईली एंटी इनकम्बेंसी, मैं भागलपुर से आता हूं, आप भागलपुर में देखें जो जेडीयू के कैंडिडेट हैं अजय मंडल, इतना ज्यादा उन पर एंटी अगेंस्ट एंटी इनकम्बेंसी है। आप कटिहार से लेकर किशनगंज से लेकर बांका आ जाइए, बांका में गिरधारी यादव भी वहां पर कैंडिडेट है। आप मुंगेर में आ जाइए, इन सीटों पर पूरी ये एनडीए गठबंधन सब,
तो आप एंटी इनकम्बेंसी की बात कर रहे हैं, पर कांग्रेस की बात, जो सवाल मैंने पूछा था ज्योति, उसको थोड़ा सा आप सरकमवेंट कर गए। कांग्रेस कमजोर कड़ी है क्या? सारी सीटें आरजेडी ही जीतती दिख रही है, ये सातों की सातों उनमें से एक शायद आपके खाते में आए।
मैं कह रहा हूं आप आ, संदीप जी, मैंने सीटों का जो बात किया, हम तो इंडिया गठबंधन जीतेंगे और 40 का 40 जीतेंगे, लेकिन जहां कांग्रेस की बात कर रहे हैं तो मैं जो सीट का नाम लिया, किशनगंज हम जीत रहे हैं, कटिहार आप बोल रहे हैं कि नेक टू नेक फाइट है जो कि हम जीत रहे हैं, भागलपुर जीत रहे हैं, अगर कोई भागलपुर गया हो तो पूछ ले आप उनसे, भागलपुर हम जीत रहे हैं हम, और जो अभी और
पूर्णिया में जो रायता फैलाया आपने, पप्पू यादव की पार्टी का विलय करवा दिया जन अधिकार पार्टी का, फिर उसे टिकट नहीं मिला, अब डेड हीट है, एक फीसदी के अंतर से नतीजा तय हो सकता है ऐसा हमारा अनुमान है, और उसमें एनडीए को बढ़त है।
अब देखिए ये अब संदीप जी, सं,
आपकी अंदरूनी कलह के चलते एनडीए के खाते में एक सीट जाती दिख रही है जो इंडिया की होनी चाहिए थी।
तो संदीप जी, तो आप, लेकिन सं, स, नहीं संदीप जी, संदीप जी आप नहीं नहीं संदीप जी मुझे एक बात बताएं आप, एक बात मुझे, अश्विनी चौबे का टिकट काट दिया, इनके अंदरूनी कलह का किसको फायदा होगा?
गलत कह रहा हूं मैं?
क्या बीजेपी को ही फायदा होगा? क्या इंडिया गठबंधन को नहीं होगा? आपने दो दो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट मुजफ्फरपुर काट दिया। और, और देखिए जो भी सी वोटर और जो भी ये एनालिसिस किए हैं, अभी तो हमने महाराजगंज की सीट नहीं अनाउंस की, सासाराम की सीट अनाउंस नहीं की, पटना सिटी की सीट अनाउंस नहीं की, ये आखिर किन मुद्दों पर होगा? आपको अगर मैं बताऊं तो भागलपुर में मुद्दे और कैंडिडेट की वजह से हम जीत रहे हैं, इस बात को याद रखिए।
तो कैंडिडेट और मुद्दे, ठीक है, अभी इस बात को भी आगे मैं बढ़ाता हूं, लेकिन कन्हैया भाई, कन्हैया बेलारी भी हमारे साथ हैं और बिहार को तो ये दशकों से ट्रैक करते आ रहे हैं और सब नेताओं को उनकी मजबूती और कमजोरी सब जानते हैं, ये अंदर खाने क्या होता है सब जानते हैं कन्हैया।
और जहां जहां भी कैंडिडेट हमारे
तो कन्हैया, ये तैंतीस सात के आंकड़े से कितना आप खुद को जोड़ पाते हैं?
बहुत it is
ग्यारह फीसदी का अंतर है, इक्यावन बनाम चौदह और तैतीस सात का आंकड़ा है।
नहीं नहीं, ये जो आप तैंतीस सात का आंकड़ा दिखा रहे हैं कि very close to the truth. हम लोग भी यही इसमें हो सकता है कि एक दो अ, इंडिया का ही बढ़ेगा, महागठबंधन का ही बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा, ये संभावना है।
हम्म
जैसे पप्पू यादव को हम लोग मान रहे हैं कि वही is winning, तो इंडिपेंडेंट रहेंगे लेकिन पार्ट ऑफ द इंडिया ही रहेंगे जीतने के बावजूद भी।
हम्म
वो एक सीट है। समस्तीपुर की सीट को हम लोग देख रहे हैं, क्योंकि वहां पर अभी अनाउंसमेंट नहीं किया है कांग्रेस ने, लेकिन सन्नी हजारी ही होंगे वहां पर ऐसा लगता है, तो वो भी मजबूत कैंडिडेट है, वो भी आप सीट जीत सकते हैं। अब कांग्रेस का सासाराम में भी जो है इन्होंने अनाउंसमेंट किया, वहां भी
मतलब मोटी-मोटी तस्वीर आप ये कह रहे हैं तीस का आंकड़ा छू लेगा एनडीए और दस के करीब वो मुश्किल दहाई तक इंडिया जा सकता है।
मुझे लगता है कि देखिए अभी आप, अभी आपने जो वो बताया कि देखिए अभी जि, जितनी भी सभाएं, जिसकी भी सभाएं हो रही हैं संदीप जी, उसमें स्पॉन्टेनियस जो क्राउड है वो तेजस्वी में ही है, वो और किसी में नहीं है। अभी एक नया डेवलपमेंट ये हुआ है, क्योंकि हम, हम, हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है कि बीजेपी ने नीतीश कुमार को ये सलाह दी थी कि सात कैंडिडेट्स आप बदल जाइए, बदल दीजिए, इनके खिलाफ घोर एंटी इनकम्बेंसी है, उन्होंने ऐसा नहीं किया।
तो बीजेपी क्या सलाह दे रही थी?
दूसरी बात, अभी
बीजेपी ने अपने उम्मीदवार कितने बदले? सभी को एक अश्विनी चौबे टाइप कहीं एक दो पर गाज गिर गई, सबको रिपीट करना पड़ा। एंटी इनकम्बेंसी तो वहां भी होगी जो ज्योति कह रही है।
नहीं, दूसरी, दूसरी बात मैं कह रहा हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सभाओं में कल नीतीश कुमार, ऐसा हमने सुना है कि वो शिरकत नहीं करेंगे, वो साथ नहीं होंगे। इन लोगों ने एक, ये इनके पास इंफॉर्मेशन था कि मुख्यमंत्री का जो भाषण हो रहा है, बड़ा बोरिंग भाषण हो रहा है और प्रधानमंत्री को ही सुनने के लिए लोग आ रहे हैं। इसको आप किस रूप में देख रहे हैं अब आप समझिए। लेकिन कल की जो दो मीटिंग हुई, हाँ, वहाँ उसमें प्राइम मिनिस्टर के साथ जो है,
हम्म, हम्म। एक मिनट कन्हैया भाई, प्रभु इंटरवीन करना चाह रहे हैं।
ये बात जो उन्हें कही अगर ये सच है तो मैं यशवंत भी यहाँ बैठे हैं जो पहले प्रवक्ता बोल रहे थे कि नीतीश का आने का फ़ायदा होगा, ये तो नेगेटिव लाइबिलिटी होती जा रही है, इसका वोट और कम होंगे जितने होने चाहिए थे।
हम्म हम्म
और दूसरा एक बार दर्शकों को बता दें, नहीं कमिटी
नहीं, ये कमिटेड वोट बैंक तो है ना,
बैंक है, अरिथमेटिक का फायदा है, अरिथमेटिक का
नीतीश कुमार के ना है ना,
अरिथमेटिक का फायदा है, केमिस्ट्री का नहीं।
फायदा है।
वो बात लगातार यशवंत कह रहे हैं।
नहीं, नहीं केमिस्ट्री का मतलब नीतीश कुमार नेता नहीं है, अरे वहाँ पर सिर्फ कास्ट कॉम्बिनेशन की बात कर रहे हैं।
हाँ हाँ
आप ये मानकर पहले अभी तक कह रहे हैं कि नीतीश कुमार बहुत बड़े नेता हैं, अब ये मानकर चल रहे हैं कि नीतीश कुमार तो नेता है ही नहीं, तो जा तो आप फैसला कर, नहीं दूसरी बात एक बार सीटों का बंटवारा बता दीजिए, मेरे को कन्फ्यूजन उसमें हो रहा है कि तैंतीस सीटें किसमें किसके खाते में कितनी है।
हाँ, तो मतलब नीतीश कुमार, हाँ हम्म हम्म
आपने कांग्रेस की एक बता दी, इसमें से तैंतीस में से बीजेपी की कितनी है, जेडीयू की कितनी, हाँ हंड्रेड परसेंट, बाकी बाकी के बाकी तो सोलह किसकी हैं पता लगे ना, सोलह लड़ रहे हैं, कितने लड़ रहे हैं, क्या लड़े हैं, सोलह
बीजेपी की सत्रह की सत्रह वो मानकर चल रहे हैं, पर उसमें क्लोज क्लोज कॉन्टेस्ट भी है। हाँ, ये थोड़ा सा आप खुलासा करेंगे।
नहीं, बाकी, बाकी में जेडी, जेडीयू की हैं, एलजेपी अपनी सारी सीटें जीत रहा है, हंड्रेड
सोलह में कितनी हंड्रेड परसेंट उनकी
हाँ, पांच की पांच,
परसेंट।
मतलब हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट
एलजेपी की पांच की
और दो सीटें
बीजेपी।
पांच आ रही हैं, एक एक आरएलएम जीत, एक हम, एक हम जीत रहा है, एक आरएलएम जो है वो जीत रहे हैं, ये है
हैं वो आरएलएम और हम की। हाँ,
तो इसमें अब नीतीश कुमार अगर कल नहीं आते हैं, ये अपने आप में फायदा होगा या
बची हुई फिर उसमें जेडीएस।
ये अपने आप में एक बड़ी खबर तो
नुकसान होगा? नुकसान होगा या फायदा
एक्चुअली ये
है, पर
होगा?
इंटरेस्टिंग है बहुत इक्वेशन।
पर अब मैं एक और चीज पर जिस पर दरअसल ज्यादा हमें ध्यान देना चाहिए, और ये सिर्फ बिहार पर लागू नहीं होती, और प्रभु आप ही से शुरू कर रहा हूं, मुद्दा विहीन चुनाव तो है, पुरानी बातें याद दिलाई जा रही हैं, लेकिन जो असल मुद्दे हैं, महंगाई, बेरोजगारी, क्या वो मुद्दे गूंज उनकी सुनाई देने लगी है, या विपक्ष मुद्दे तो हैं तश्तरी पर सजे हुए, उनको दरअसल लपक नहीं पा रहा है या समझा नहीं पा रहा है?
देखो, मैं टीवी चैनल कभी-कभी स्किप करता हूँ जो लोग रिपोर्टर ग्राउंड पे जा रहे हैं, क्योंकि शाम का टाइम जो होता है वो anchor driven, speaker driven, guest driven होता है तार का तारा।
हम्म
जो मैं बातें सुन रहा हूँ उसमें मुद्दे हैं, बेरोजगारी है, इन्फ्लेशन है, परंतु चैनल्स के अंदर ये जो बीजेपी या ये लोग जो है पर्सनैलिटी ड्रिवन बनाते चले जा रहे हैं कि मुद्दों के ऊपर विपक्ष भी, कांग्रेस पार्टी भी एक नारा, एक नेता, एक नीति अपने सामने प्रोजेक्ट नहीं कर पा रही है अल्टरनेटिव, जबकि मुद्दे हैं लोगों के ऊपर हमेशा आते रहे उन्नीस सौ अस्सी से लेकर अभी तक करप्शन और
2004 में देखा मुद्दा विहीन एक चुनाव था
मुद्दा पर अगर ओपिनियन पोल के साथ चले, इन, इन्होंने अभी स्टेट ऑफ द नेशन किया था, उसके अंदर भी एम्प्लॉयमेंट और करप्शन सबसे ज़्यादा थी।
और विपक्ष विहीन भी था। हाँ,
आज से नहीं, तीन साल से आ रहा है हमारे उसमें,
तो पर सवाल नहीं नहीं उन्नीस सौ
तीन साल से ही आ रहा है।
अनएम्प्लॉयमेंट सबसे बड़ा इशू आ रहा है।
अस्सी से आ रहा है भाई, उन्नीस सौ अस्सी से आ रहा है।
संगीत रागी भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आरएसएस विचारक हैं, बीजेपी के समर्थक भी हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। संगीत, तैतीस सात का आंकड़ा मतलब पाफ कॉस, ज्यादा नुकसान नहीं, कैसे आंकते हैं?
आ, देखो संदीप, आ, बिहार में चुनाव जब हम देखते हैं तो हमको एक बात हमेशा बहुत इको आ रहा है संदीप, थोड़ा ठीक करा देंगे क्या?
थोड़ा सा करिए करिए, अभी वक्त बहुत कम है।
तो हमें एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि बा सो 12 से 15 प्रतिशत का जो वोट बैंक है वो एक वोट बैंक नीतीश जी के साथ है, और जैसे ही ये वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलती है वो क्लीन स्वीप हो जाता है।
हाँ हम्म
नीतीश कुमार अपने चुनाव नहीं जीत सकते थे, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन आपको ध्यान होगा कि 2014 का चुनाव जो है वो भारतीय जनता पार्टी बिना नीतीश कुमार के ही 31 सीटों पर जीती थी और दो सीट ही जेडीयू प्राप्त कर पाया था। और इस बार भी वही स्थिति थी। जो लोग आकलन कर रहे हैं, ये तो हर पार्टी का अपना प्रवक्ता आकर के यही बोलेगा कि यहाँ ठीक नहीं है, वहाँ ठीक नहीं है, वहाँ कांग्रेस जीत रही है।
कंफर्टेबल हैं तैतीस सात के आंकड़े से।
कांग्रेस एक जिंदा लाश है बिहार, सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, कांग्रेस एक जिंदा लाश है बिहार की राजनीति में, उसको अर्थी देने के लिए भी दो आ जाए तो बहुत बड़ी बात है। औरंगाबाद की सीट से हम बात करते हैं। औरंगाबाद में पिछली बार पिछली बार जो है साठ हजार से ज़्यादा मतों से औरंगाबाद के कैंडिडेट जीते थे। वो तब की स्थिति थी जब वहीं पर कांग्रेस पार्टी ने एक बहुत मजबूत सत्येंद्र नारायण सिंह जी के परिवार से एक को टिकट दिया था, जो कि बड़े मजबूत राजपूत थे।
चलिए, अभी इतनी डिटेलिंग तो हम अभी नहीं कर पाएंगे, अभी डिटेलिंग का भी वक्त आएगा।
तो राजपूतों का वोट स्प्लिट करने के बाद वो स्थिति आई थी।
आप कह रहे हैं कांग्रेस एक जिंदा लाश है, वो जेडीयू के लिए भी लागी हो ला, देखिए वक्त नहीं बचा ना संगीत, I am sorry आज मैं आपको कम वक्त दे पाया, पर जो ये तस्वीर है थोड़ा सा ऑडियो छोड़ दीजिए, अब मुझे लाइए स्क्रीन पर अगर ब्रेक लेना है तो।
नहीं नहीं नहीं, सुनिए तो, तो भाई सुन तो लेंगे, सुन तो लेंगे। नहीं नहीं नहीं।
तैतीस सात का ये आंकड़ा है और तैतीस सात का आंकड़ा क्या एनडीए राहत की सांस लेगी? जबरदस्त नुकसान नहीं हुआ है, या अभी उम्मीद बांधे बैठा है इंडिया कि हम दहाई के आंकड़ा ही नहीं उससे कहीं ऊपर जाएंगे? The game is wide open. एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद खबरों का सिलसिला, विश्लेषण का सिलसिला जारी रहेगा।
मेरा शो खबर फिल्मी है, अब आप अपने मोबाइल फोन्स और स्मार्ट टीवीज पर भी लाइव देख सकते हैं। डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप।
घड़ी केक का एक ही इरादा, क्वालिटी का वादा।
वादा तो सब करते हैं, निभाते कितने हैं?
तो हो जाए एक टेस्ट। ये भी तो है ना।
सबसे कड़े दाग हैं, टाइम भी लगेगा और ब्रश भी लगेगा।
जितने कड़े दाग उतना कड़ा इम्तिहान। घड़ी केक का नया पावर क्लीन फॉर्मूला सख्त दाग पर करे भरपूर वार और तुरंत मैल खींचे अंदर से। बोला था ना, कड़े दाग झट से साफ।
ये है Orient Bell website with no added celebrities. यहां मिले हजारों डिजाइन और वेबसाइट पे दिखाए अपने घर में उसका look. Orient Bell tile, 100% tiles, 0% celebs.
ताव में, चलेंगे अपने ताव में। गली हो बगल की या मीलों दूर के गांव में, बेधड़क बेझिझक चलेंगे अपने ताव में। चलेंगे अपने ताव में।
बड़ा दोस्त हो राहों में तो चलो अपने ताव में।
इतनी गर्मी में शादी, नो गिफ्ट्स, केवल आशीर्वाद दीजिए। कंग्रेचुलेशन।
Thank you. Tejas weds Kamini.
केवल आशीर्वाद दीजिए। कम ऑन यार, केवल आशीर्वाद।
जी अंकल, जी जी
जरूर देंगे।